बाबा केदार के दर्शन के लिए दुनिया भर से सरधालो केदारनात पहुंसते हैं इस साल भी अगर हम बात करें तो लगभख 17 लाख से जादा सरधालों ने केदारनात पहुंचकर बाबा केदार के दर्शन की वहीं 6 महिने तक जब बाबा केदार के दर्शन केदारनात यानि केदार घाटी में होते हैं तो बाकी के 6 महिने में बाबा आखिर रहते कहां पर हैं क्या कपाड बंध होने के बाद उसी के अंदर जो मंदिर है केदारनात में उसी के अंदर बाबा केदार रहते हैं इसे सवाल अक्सर लोगों के दिमाग में जरूर आते होंगे वहीं आज हम जिस मंदिर में आपको लेकर आए हैं ये मंदिर विराजमान है उखिमट में और उखिमट में इस मंदिर के अगर बात करें तो यहां पर ही बाकी 6 महने के लिए बाबा केदार यहां पर विराजमान क्योंकि जो 6 महने कपाट किदार घाटी में बंद रहते हैं उसके बाद के 6 महने पूजा अर्शना यहीं इसी मंदिर में बाबा किदार की होती है आप देख सकते हैं यहां पर बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह से किदारनात का मंदिर है उसी स्वरूप में ये मंदिर है और सबसे बड़ी बात है कि इसकी विसेस्ता अलग है वो व्यक्ति जो लोग सारे रूप से कहें या फिर किसी वजह से केदारनाथ जाकर बाबा केदार के दर्शन नहीं कर पाते हैं वो आकर यहां पर बाबा केदार के दर्शन कर सकते हैं हर स पर विराजवान रहते हैं, पूरे जानकारी हम यहाँ पर जो पूजा अर्चना करते हैं, जो पंडित, उनसे भी लेंगे, लेकिन आप लोगों के लिए अगर आप देखें तो यहाँ पर भी आकर आप बाबा के दार के दर्शन कर सकते हैं, अपने आप में आपको एक सान्ती की अनुभूती होगी और जिस तरह से ये चारो तरफ से पहाडियों के बीच में हैं अब तो कुछ समय बाद यहां की जो ये उची पहाडियां है इनमें भी बरबारी हो जाएगी तो आप आकर यहां पर भी बाबा भूले के दर्शन कर सकते हैं आपका पूरा नाम क्या है और जिस तरह से अगर बात करें हम भगवान यहां पर आते हैं सीटकाल के लिए क्या कुछ रहता है थोड़ा सा गपूरा मैं इस वदर में ठानी बेद पाथी स्री केजानात मंदर सरीती ओम बंदे देव मापतिम सुर गुरूम बंदे जगतकारणम बंदे पन्नगव सनम पांच केजार हैं पंच केजार ओम्रों में दो के आरेंगे डानी सरीत यही कमरिए और ऑंच कोंदर में पन्हाइं THE B यक्ष और किन्रों के द्वारा की जाते हैं आज भी उसी पुरानिक प्रम्परा पर चलने हैं और जब बाबा केयानात की उस सब डोली छे महा के लिए इस अस्थान पर आ जाती है तो यहां पर भी काभी तेर्थी यात्री दर्सन के लिए कहते हैं जो ब्यक्ति केयानात तक न पर भगवान के लानात की उस्षा भोग प्रतिमा का जो दर्सन कर लेते हैं उनकी भी मनकाम में फून हो जाती है तो यहां पर भगवान उंकार स्वाजी ने ओम के रूप में दर्सन दिये थी जो की राजा मान दाता जी जी वह चोथ्य वास्ता में उन्होंने बैरग्या ध यहां पर आकर उन्होंने कई हच्जार वर्सों तक दर्सन की तपस्या की राजा मान दाता जी ने कई हच्जार वर्सों तक यहां पर तपस्या की उनकी तपस्या से जा भगवान शंकर प्रसन हो गे तो राजा जी को भवान शंकर ने ओम के रूप में दर्सन दे इसलिए इ सिमन्द्र को ऑंकार ये संव जना जाता है यहां पर भर्वान करफे पुत्र प्रधाइck wa पर प्रभुण बंशालं के पुत्र और प्रधाम और वहीं दृए मध्षार्ट पर ऑदनेट एंग दिए मध्य और Community अव पीवा तो और करैat जो सरदालू यहां पर आकर भगवान ओंकारिस्वार्ट और दृत्य किरा भगवान सीतकार में भगवान मदमेस्वार्ट और किरानाथ के दर्सन कर लेते हैं उनकी सारी जन्म जन्मों तक की मनकामनाई पूर्ण हो जाती है जैस्री किरा